फिर आके बढ़ते हैं तो मैंने अभी तक यह बोला नंबर एक, पिर समय रीपीट करना हूं कॉणसे कॉइन से पॉइंट बोला त्रीने भी एकसाइट होगे पार्टनर्सिप करना ची पूरुश्च की नंबर एक यह मैंने बोला नमबर दो जो मैंने बोला communicate करना चाहिए पती ने पत्नी को पत्नी ने पती को कि उनकी इच्छा है करने की और वो communicate करके करना चाहिए नमबर तीन 4-play बहुत ज़्यादा करना चाहिए 10 से 15 मिनिट तक 4-play करते हो और 4-play करके पूर्व सेक्स अंदर आलने के पहले का से और वो 4-play में बताया है क्लाइटरिस को स्टिमूलेट करो क्लिट जो है यूनिलिंग उसको स्टिमूलेट करो फिर लुब्रिकंट का वापर करो मैंने बताया है लुब्रिकंट जो है लूप्स उसको आप लेते हो उंगली से और वजैना में डालते हो बाहर से लगाते हो वज़ाना में डालते हो तो क्या है हो और का बहुत एक्साइटमेंट हो जाएगा वरत का और एक्साइट हो जाएगी वो सेक्स में हिससा लेगी तो जब ऑ这个ई होती है लाए गया कि 40 प्रतिश्यत औरोत उंको 50% औरोत कि चालीस प्रतिश्यत औरोत ने यह बताया कि हमको निपल को मतलब संको भी चूस किया लिक किया तो उससे भी हमको उतनी मज़ा आती है जितनी सेक्स में इतनी उनको मज़ा आती है आप उसे 40 ओर तो आप यह गर आ है कि कि साथ साथ है आप निपल को Toramani सधी और निपल और इंखना की किसिंग जसांगी on अवुरत ने पुरुष को पुछना चाहिए कि ४्रुछ को पूछना olsun पूछना करना चाहिए तो मसाज अछा पॉइंट है और वह सेक्ड vastly शुष्ट मेंच्छ श्याधा बरता हुए नेक्स में पॉइंट बताता हूँ आपको शेक्स को शेडूल कर देखो हमारा लाइफ शेडूलिंगा है शादी होने के तम शेडूल करते कि नहीं गल्फरेंड को मिलना है या बाहर जाते हैं किसी को और विवा भाई है समझ रखते तो वहां भी शेडूल करते होंगे यह यह सब्सक्राइब को यह तैम पर यह सब्सक्राइब क्या होते हैं कि आजके लोगों का लाइफ बहुत हीच्टी हो चुछा है बहुत है हाड वर्क है आदमी सबरे से बाहर जाता है रात को वापस आता है ठका हुआ रहता है और दिन भर में घर में आराम पूसके इच्छा है आदमी की इच्छे नहीं प्रॉब्लम होगा गर में अवरत बहुत थकी हुई है घर का काम जिन रात कर रही है ठक गई है आदमी की इच्छा है और नहीं बोल रही है याफ लेट की उसको सुने का यह उसको सेbooks करने की बदूरी इच्छ ही नहीं विए slash करके जब आपातके नहीं मैं अच्छे ओ चुकी है मिने वी आफ सच्छेडूल करते हैं तो डेफिनेटली आपको फैदा होई तो तो शेडूलिंग करना कुछ लोग जो है विकेंड सेक्स करते हैं, विकेंड सेक्स मतलब शेनिवा रहे वाद, यह ठुटी रहती है तो ताकि फिर कोई प्राब्लेम हैं, तो शेडूलिंग करना बहुत जरू है, अगला पॉइंट है कि इंटिमेट रहना, एक दूसर को समझ एक दूसर को अंड़स्टैंड करते हैं, पति पतनी का रिष्टा सिर्फ सेक्स करने पूरता या बच्चे पैदा करने पूरता नहीं है, शादी किया, इसका मतलब एक और अवरत घर पे लाया, कि जो बिना पैसे की 24 घंडे अविलेबले काम कर रही है, घर में काम भी कर रह बच्चों को इसंबाल रही है, ऐसा नहीं है, इंटिमसी, प्यार, यह बहुत जरूरी है, और समझ जाओ कि यह आपका प्यार बहुत ज्यादा है, आपका सेक्स भी बहुत अच्चा होगा, प्यार नहीं है, जंजड है, जगड़ा है, तो सेक्स में भी प्राब्लम हाएंग अगला पॉइंट है उमर, एज, क्या बात है कि जैसे उमर बढ़ जाती है, तो वैसे वैसे बोड़ी आवाज करने लगती है, जो ताकत, जो इच्छा, जो एक्साइटमेंट, बीस साल में होती है, वो डेफिनेटली 40 साल में ने हो, डेफिनेटली वो पचास साल में ने रही, तो फिर ये भी हमने रिकरगनेज करना चीए, कि एजिंग जो है, वो बहुत जादा महत्वर रखती है, और एजिंग में दोनों को भी इच्छा कम हो जाती है, पेशली औरत का मेनुपाव जैदी हो गया, मतलब MC बंद हो गई, महावारी बंद हो गई, तो उसके बाद में, मतलब सब खतम हो गई, तो तबी की लोगों को इच्छा कम हो जाती है, बच्चे बड़े हो गए, प्राइवेसी नहीं मिलती है, एज भी बड़ा हुआ है, तो उसमें भी प्रॉब्लम आ सकता है, तो यह हमको ख्याल रखना है, कि ज्यादा उमर हो गई, तो टेस्टोस्टेरॉन जो है, सेक्स हॉर्मोन, उसकी भी मात्रा कम हो सकती है बलड में, तो फिर वो टेस्ट करना जुरूरी है, इसके साथ-साथ उमर बड़ी हुई है, और सेक्स की इच्छा कम है, तो डाइबीट जिससे आपको सेक्स में तकलिव हो सकती है और सेक्स का आनन आपका कम हो सकता है, पिर नेक्स्ट आनन बढ़ाने के लिए और क्या करें, आनन बढ़ाना है तो mutual masturbation mutual masturbation मतलब एक दुसरे का हस्त में चुन करके लिए अवरत करती है हस्त में चुन पुरुष का पुरुष करती है हस्त में चुन अवरत का और दोनो एक दुसरे का हस्त में चुन करती है और उसके पहले पुरी बाड़ी एक्स्प्लोर करते है पूरे बॉड़ी को मसाज करते हैं, पूरी बॉड़ी एक्स्प्लोर करके हस्त में थुन करते हैं, क्या होता है कि हस्त में थुन, शादी शुदा लोग करते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि अवरत प्यार नहीं है, उसके MC है, या बच्चे छोटा है, या प्रेगनसी है, बच् लुज़ार लग प्रोग्राम्स होते रहे लाइफ में तो फिर विचल मास्टूबेशन भी एक है कि जब और तयार नहीं है तो यह आदम से नहीं है इसकी इंच्छा नहीं है और को बहुत पर अदने क्या करना है कि और कमास्टूबेशन कर देनेगा में स्वाइब sewer ऑर करना बहुत अच्छा है तो वो करना ज़रूरी है मस्टुबेशन दूरिंग फोर पिया अब राइट दिमाख होना ज़रूरी है राइट दिमाख मतलब stress जो है वो एडिया है तो वो प्राब्लेम करता है दिमाख एकदम relax होना बहुती ज़रूरी है दिमाख रिलाक्स नहीं है तो नहीं करने का है दिमाख रिलाक्स नहीं है तो सेक्स नहीं करने का है नेक्स एटम वाइबरेटर या सेक्स प्राइस का इस्तेमाल आप कर सकते हैं वाइबरेटर का इस्तेमाल करते हैं तो कलाइटरल स्टिमूलेशन तो बहुत अच्छा हिस्सा लेंगी और अपको भी बहुत अच्छा पाइदा होगा, तो वाइबरेटर का इस्तेमाल करना वो बहुत ही ज़रूरी है और अलग-अलग sex toys है, उसका भी इस्तेमाल आफ आफ था, पेनैल रिम्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, वैक्यूम बम्पे उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, तो यह इस्तेमाल करके आप sex का मजा बढ़ा सकते हैं नेक्स एडम वाचिंग पोर्नोग्राफी वाच करते करते सेख्स करें. और ऐसे पॉन है कि जो एतिकल पॉन, इसका मतलब ऐसा है कि अच्छे है, मतलब कोई गंडी नहीं है, गंदगी नहीं है, और जो एक्वल एक्षील रियल लाइफ जो सेख्स बताते हैं वो उसके, वो र पहले दोनों मिलके पॉन देखे और दोनों देख अधिफ,開गे दोनों को बहुत अच्छा एक्सीटमेंट आता है् और दोनों को अच्छा एक्साइटमेंट आने के बाद में फ्यरोख करते है को एैथिकल पॉन को वाच Sena और पॉन देखके बास प्रूबेट करना वो भी अच्छा है, 6-20 वापर ना अच्छा है, और 6-20 अब वापर देखे तो उसमें बहुत अच्छा फायदा हो सकता है, नेक्स एटम है कि आफ्टर प्ले कर, आफ्टर प्ले बहुत ही ज़रूरी है, चाहता है कि एक बार जीरिये पतन हो गया, बाद में आदमी अलग हो जाता है, आदमी अलग होके, वो अलग डायरेक्शन में करके सो जाता है, और अवरत को उसके बाद में भी चाहिए रहता है, उसको रखता है कि उसके बाद में भी उसको हग करना, उसको गले लगाना, पिठी मारना, kissing करना, बाद में भी उसको चाहिए रहता है, उसको बलते हैं, आउट प्ले या आफ्टर प्ले, तो आफ्टर प्ले याप करेंगे, तो बहुत ही फायदा है, उसमें भी बहुत जादा excitement होंगा, और और अउरत को मुझे वापरा गया, ऐसा feeling नहीं आए, तो यह मैंने भी बताया आपको, कि अभी सारी मैंने बताया, कि जो आप उसका इस्तेमाल करते हैं, तो सेक्स का अनन्द बहुत अच्छा बढ़ जाएंगा, अब यह बताता हूँ आपको, कि यह इसके साथ-साथ, हमारे पास में जो लोग आते, वो अलग-अलग प्राब्लेम लेके आते रहते, और यह प्राब्लेम्स देखो, यह सुआग राजते पहले क्या जानना ज़रूरी है, फिर गर्फ्रेंड के साथ बात करते-करते, पर चिप-चिपा पानी आता है, फिर सपन दोश से कमजवी के लिए क्या करे, फिर लिंक तेड़ा है करके आते हैं, फिर नाइट फॉल हो रहा है करके लोग आते हैं, नाइट फॉल हो रहा है, सपन दोश, फिर धाट सिंड्रोम मतलब बहुत जादा विरिया गया है, बहुत जादा विरिया गया है, तो प्राबलम है, इसलिए लोग आते रहते हैं, इसका इलाज करना जरूए है, कुछ लोगों लगता है कि अपना लिंक छोटा हो गया, दुबला हो गया पतला हो गया इसलिए लोग आते रहते हैं तो यह जो प्रॉब्लेम्स है यह प्रॉब्लेम्स बहुत जादा है हम सभी का इलाज करते हैं आप मेरी अपॉइंट्मेंट ले सकते हैं अपॉइंट्मेंट लेके बात्चीत कर सकते हैं शिखर बतन करना शुपन दोश होना वान एडिक्शन है यह सब प्रॉब्लेम्स इरेक्टाइल डिस्फंक्शन का तक बढ़न को प्रॉब्लेम्स मतलब मैं आपको जा सकता हूं कि सव मेंसे दस लोगों को यह प्रॉब्लेम ए और 100% लोग ऐसे हैं कि जिनको कभी ना कभी प्रॉब्लेम आता है कभी ना कभी तो यह हमको देखना है कि इरेक्शन मतलब लिंग में कठोरता नहीं आती है और लिंग में कठोरता नहीं आती तो उसके लिए क्या करे मैं बता रहा हूं एक तो लोगों को लिंग में कठोरता हो जाता है ऐसे अलग अलग प्रॉब्लेम्स है तो उसके लिए हम काउंसिलिंग करते हैं दवाईयां देते हैं इसका कारण है डियाबिटीज, ब्लेड प्रेशर, दवाईयां तो ने बहुत बड़ा प्रॉब्लेम जो लोगों को है पचासे साथ प्रतिशत वो प्रॉब्लेम प्री मैच्चर एजयकुलेशन का, शिगरपतन होता है और शिगरपतन पतलब बात्चीत करते करते चिप्चपा पानी आएगा, आत ने हांत महां लियां तो निकल जाएगा, खेलते-खेलते फोरॉब्ले निकल जाएगा, या लिए अंधर ढलते ही फटाक से निकल जाएग तो यह सब ऐसा रहा तो मजह आता नहीं, जगड़ा होता है अवरत के साथ में चिंता, ठीकर, निराशा यह होती है और फिर वहां से प्राबलम आता है, लोगों को हस्त में तुन करना बुरा लगता है, वर हस्त में तुन की यदि आदत लगिया तो बुरा है, वैसा हस्त में बुरा नहीं है, हस्त में तुन से जल्दी गिरने की भी आदत लग जाती है, अब यह जो प्राबलम से है, जगड़ा, तलाक, लिष्टे में दूई, अपरादबोग की भावना, विवावाय संबन, खुशी नहीं है, शान्ती नहीं है, शकिलापन, ऐसे अलग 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 उलगड़ाइब, इसका इति आपको इलाज चाहिए, तो मैं इलाज आपको बता रहा हूं, कि आप क्या करो, simple है, कि इसका दो तरह से रिलाज, एक है दावायान और दुसरा है, काउंसलिव, दावायान और काउंसलिव, दोनों भी करना जरूरी है, zwei भी करना जरूरी है, कि दवा कि आपको कोई भी मेडिकल स्टोर से नंमिल गया है सिर्फ दवा इससे काम होता नहीं है इसलिए में लब बार बता रहा हूं कि आपको और यह अलग अलग पांच प्रकार की गोलिया है पांच छे चार जो भी आपको लगती है हम क्या करेंगे कि जिसको भी इच्छा है कि गूली चाहिए कांसिलिंग चाहिए तो आप मेरे से कल बातचीत करो कल मेरे से बातचीत करना है मैं आपका प्राब्लेम समझ लूँगा आपका प्राब्लेम समझ के पर्लब कल सभेरे या परसों सभेरे जैसा भी टाइम मिलेंगा तो और आपका प्राब्लेम समझ के आपको यदि देखना है तो मैं देख लूँगा वीडियो कॉल के उपर आपकी इच्छा है तो हम वीडियो कॉल करेंगे और आपको मैं समझ कर फिर बाद में गोलिया इसके साथ साथ मैं आपको सेक्स एडियो किये वीडियो दिए है तो हमारा में कोर्स है जिसमें ये पावर की दवाईया है पावरफुल बनाने की दवाईया है शक्ति खाली बनाने की दवाईया और इसके साथ साथ मैं आपको सिक्स सिक्स कांसिलिंग सेशिंगा च्छे कां करें लिगां करें हैं तो आपको यह टेक्निक सिखा तरट शार्ट शार्ट बढ़ करो दबा फिर चाल्वर बनकर दबा जा लोकर भुड़ वनिक या उसकाते रहें। जिस से आपको श्युगर्पतन का प्रॉब्लम करने में मदद होती है। तुछ फिर हम आपको तो इसके साथ-साथ online course में कीगल्स एक्रसाइस सिता रहे हैं, कीगल्स एक्रसाइस से भी शिगर पतन के लिए बहुत मदब लिए, वैसे मैं आपको यह सब होने के बाद में आखरी में, पांच ऐसे बाते बताने माला हूं, पांच सिक्रेट्स, कि जिससे आपका शिगर बतन बन हो जाएंगा या कम हो जाएंगा, तो आप बने रहेगा, मैं आपको पांच ऐसे सिक्रेट्स बताऊंगा, टिप्स दूंगा, कि जिससे आपका शिगर बतन ठीक होने में मदद होंगी, तो आप बने रहें, जुड़े रहें, सुने, ताकि आपको सब समझ में आएगा, ठीक है, तो यह सब ऑनलाइन, यह है, बोनस वीडियो में आपको दूँगा, इपनाटिजम से नपन सकत्व का इलाच कैसा होता है, वो वीडियो में आपको दूँगा, तो यह पांच तरकार की गोलिया है, यह गोलियों का ऐसा है, मैं आपको बात करने के बाद में गोली ब के दो गंटा पहले लेने के हैं दो नो भी शादी हुई है पानी के साथ में गुली लेने के पानी के साथ और जिनको शिगरपकन की बीमारी है उनको मैं अदग दबाई दूगा जिनको लिंका, कटगपना, कठोड़ता नहीं आती, उनको रहाँ दवाई दूंगा, जिनको दोनों प्राब्लम दूंगा, हमारे पास में आईल है तो आईल दूंगा, मलम है तो मलब से, तो ऐसे अलग अलग दवाईयां मिलेंगी, काउंसिलिंग के छे सेशन मिलेंगे, इसमें अलग-अलग काफी सारे प्राब्लम होता है, आप केड़ बॉक्स में डाल सकते हैं, कि यह जो मैंने 9 प्राब्लम लिखे है, उसमें से आपको कौन सा प्राब्लम है, जिसके लिए आप दवाई लेना चाहोगे, या काउंसिलिंग करना चाहोगे, येस बताइए, एक, दो, अच्छा, वन एंड टू, वन एंड टू, ओके, ये जो हैने, ये खोस्ट एंड कोस्ट कर रहे हैं, है न, वन एंड टू, येस, वन एंड टू, ओके, वन, वन, टू, ओके, नाइन, सिक्स, ठीक है, दो, ओके, गुड, चाहर नंबर, कभी लोगों को लगए-लग प्रॉब्लम के ठीक है, समझ में आया है, तो इसके लिए मैं आपको दवा दूँगा और कॉंसिलिंग करूँगा, ठीक है, गुड, तो अभी एक, दवाई कैसे मंगा करना, उसके बारे में बोल रहां हूँ, मेरे से बाप कईसी करना, पृर मेरे से बाप करने के बाप में, क्या करना है, आपको बटाऊ एम मणा है. र voorका हो सब सेशने 13456 इसमें को बोलेंगे वह आप सेक्स करो जए सटेक्स इस निए भाएंगे अन्हें और आपने फिर एक दिन छोड़ के आना है फिर म buen-ink से अवार इसा झे यह वार गरेंगे आ कोई साइड इफेक्ट नहीं है तो भी निकल जाएंगा कोई प्राब्लेम नहीं है और यह जो दवाईया है पानी के साथ में लेना है और दूसरा शादी होने की है तो सोने के दो गंडा पहले लेने की है थीक है कि पहले हम अठावी साजार नौसो पंचैनव में देद्व है फिर हमने यह लोगों को दवाईयां कॉंसिलिंग सब 28,995 का है पुरा अलग-अलग अलग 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 लेते हो तो आपको यह अठावी साजार नौसो पंचानवी रुपे का मिलेगा अलग लेते है आप यदिये कॉंबो पैक लेते हैं तो ये 14,999 रुपे का मिलिया है 14,999 एकदम लेते हैं फटा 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 ये हमने अभी स्पेशल करोना के समय जब लोगों को प्राबलेम था कांसिलिंग का दवायों का तो आमने ये सिर्फ 9,9999 रुपे में दिया 9,999 फिर ये लोगों को महंगा पड़ा महंगा लगा यदि आपको ऐसा लगता है कि नहीं मुझे चाहिए मगर मैं इतनी पैसे नहीं दे सकता हूं तो फिर आप अभी के अभी यदि पैसे देने को तयार ह आपको अभी के अभी सिर्फ ये पड़िए मां 2999 रुपे का इसमें क्या जांगा इसमें दवाया आएंगी इसमने 6 मांसेिंग आएंगे, इसमें 60 वीडियोज आएंगे और ये सिर्फ अभी के लिए है 2009-99 आप अभी भरो ये तो मैं क्या करूँगा कल आप से बात करूँगा और बात करके आपको दवाईयां दूँगा दवाई कैसे लेना है उसके वीडियोज में आपको दूँगा दवाई कैसी लेना है छे काउंसिलिंग सेचन है उसको हम बुलाएंगे और वो भी आपका इलाज हम करेंगे ठीक है न तो ये 2000-99 आपको पेमिंट कैसा करना है आपको पेमिंट करना है आपको पेमिंट करना है अलो शेवट ले लिंक उड़े हमाँ टीक है अभी मैं आपको ये पेमिंट करने की लिंक देता हूँ ये लिंक हमाँ आपको डालते है ये लिंक आली हुऑ है इस्था मूझ की ये लिंक में पर क्लिक कर सकते है और ये इंड़ोपर ख्लिक करके आप बेस कते हैं 2009 109 पर आपको गूगल पर फून पर करना है तो मैं 922570101 गुगल पर तो यह गूगल पर आप पेएमेंट कर सकते हैं तो आपने पेमेंट के बाद में स्क्रीन्शाट डालने का था कि हमको पता कि लेगा खिसने पेमेंट किया हुआ आपका नम्मर और नाम इतना करना है जो लोग यूटीब पे है उन्होंने भी यह करना है आप यह लिंक